नमश्कार में आप्रिया आज वे 15 फरवरी चोले जानते हैं बिहार की 25 बड़ी ख़बरों को बिहार में सक्षोक और क्लर्क सहीद कई पदों पर निकाली गई वेकेंसी बिहार में रोजगार एक बहुत बड़ा अबमुद्दा समय समय पर बंता आ रहा है अब सरकार भी रोजगार मोहया करवानी की कोशिश में जुट गई है जिसके तहती सैनिक स्कूल नालंदा भिहार और सैनिक स्कूल ब्रिवारी हरयाना में वभिन सैक्षनिक और गयर सैक्षनिक पदों पर वेकेंसी निकाले गई है पदों के नाम की बात करें तो कांसलर, म्यूजिक टीचर, कला मास्टर, सहित विभिन पदों पर कुल मिला कर 22 भरती आम अंतरित की गई हैं इन पदों पर भरती कॉंट्राक्ट के आधार पर की जाएगी सैक्षनिक संसान में नौकरी की तलाश कर रहे युवाओं के लिए यह अनिक स्कूल रिवारी के लिए www.ssrw.org पर जाकर आवेदन भर सकते हैं इसके साथ ही आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दियेगे वेब लिंग पर जाकर भी अन्य जानकारी ले सकते हैं शिकायत मिलते ही 24 घंटे में बदल दिया जाएगा आपका बिजरी मीटर अब शिकायत मिलने के 24 घंटे बाद ही बिजरी मीटर बदलने का काम किया जाएगा शहरी छेतर में 24 घंटे तो ग्रामे निलाके में 72 घंटों के अंदर 20 मीटर बदलने की तैयारी की जा रही है अभियाद व्यवस्था ट्रांस्फोर्मर के मामले में लागू है बिजरी मीटर के लिए सरकार ने विद्यूत अधिनियम में संशोधन कर दिया है ने नियम के अनुसार बिजरी मीटर बदलने के लिए वी नियामक आयोग समय तै करेगी लेकिन इसमें साफ कहा गया है कि यह समय शेहरी छेतर के लिए 24 घंटे से अधिक नहीं होगा इसी तरह नए नियम में यह प्रावधान किया गया है कि ग्रामेन इलाके के लिए भी नियामक आयोग समय तै करें फिलाल बिहार के डिस्टिबूशन कंपनिया नॉर्थ और साउथ बिहार पावर डिस्टिबूशन कंपनिय लिमिटेट को इन आदेश का पालन करने का निर्देश दिया गया है नदियों के कारण बाड जेल रहे प्रखंट पर अभूगी सरकार की नजरब बिहार में जहां वरतमान समय में कोबिड-19 ने लोगों की परेश्वानी बढ़ा दी है जो इसके बाद गंगा, गंडक, बुढ़ी, गंडक, बागमती और कोसी नदी की बाड में तरास्ती छेलने वाले साथ जिलों को इस शोध में शुमार खिया गया है इस शोध के जरिये, विशुचग्यों की टीम यह जानने की कोशिश करेगी कि बाड की तरास्ती छेलने वाले इलाकों के लोगों की सिक्ष्वा का स्तर क्या है मधुबनी जिले के सौराठ में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास बिहार में परेटकों की लिए काफी सारे जगें घूमने के लिहास से काफी मशूर है इस इकरा में हम आपको आज बिहार के मधुबनी जिले के सौराठ के बारे में बताने वाले हैं पर 16 एक छोटा सा सरक किनारे का गाउं है जो लोग प्री है सोमनाथ महादेव मंदिर के लिए जाना जाता है हर साल पास के गाउं के सभी मैथरी ब्राह्मनवार शिक्षिक सभा के दौरान यहां मिलते हैं और उन प्रस्तावों पर चर्चा करते हैं जो अधिता शादियों में समाप्त हो जाते हैं यह एक कारण है जिसके लिए मंदिर बहुत प्रसिद है बिहार में कोविड-19 के मिले 100 से कम मामले बिहार में कोविड-19 के मामलों में गिरावट देखने को मिल रही है स्वासिम भा की तरब से मेरी जानकारी के निसार बीते दिन के पिछले 24 घंटे में को मिलाकर 51 ने मामलों की पुष्टी हुई है जिसके बाद टॉप 3 प्रभावेज जिलो की बात करें जिसमें राजधानी पटना में 23 मामले सामनिया है वही अररिया बेगुसराय लखी सराय नालंदा और सीता मणी में 2 मामलों की पुष्टी हुई है इसके साथी शुब वाद में 5 और कठिहार में 3 मामले सामनिया है जिसके बाद बिहार में आक्टिव मामलों की संख्या अब 624 बच गई है खरणिज विकासपदादिकारी की परिक्से डिकारी के लिखित प्रतियोंगिता अब इस परिक्षा का अयो जन 27 और 28 फरवरी को करवा जाएगा आयोग ने सेंगत सचिफ से परिफशान नियंत्रक अमरेंद्र कुमार ने इस बात की जानकारी दी है और बताया है कि विद्वारों की सूची आयोग की वेब साइट पर जारी कर दी गई है यदि किसी आयोग उमिद्वार को किसी प्रकार का दावा कर रहा हो तो वो अपनी साक्षर के साथ 20 परवरी तक अपनी आपती इमेल कर सकते है इमेल करने के लिए बिप्यसी ने एक साइट भी बताई है जिसके दहत बिहार पंचाय चुनाव में कई स्ट्रेनी के लोगों को लगेगा आधा नामांकन शुल्क राजन निर्वाचन आयोग द्वारा तै प्रावधान के तह 30 तरिये पंचाय चुनाव का योजन जल्द ही होने माला है वह पंचाय चुनाव को लेकर सबसे कम नामांकन शुल्क वार्ट सदसे और पंचाय अभियर्थियों को चुकाना होगा पर्चा भरने के दौरान केवल इन्हें 250 रुपे शुल्क के रूप में देने होंगे हाराके आपको बता दे कि महीला S.E.S.T. और पिछरे वर्ग के अभियर्थियों से मेहज 10 नामांकन शुल्क लेने का प्रावधान है मसलन बाउट सदसे और पंच पत परमहिला S.E.S.T. और पिच्रे वर्ग के अभिर्थियों को 125 रुपे नामांकन शुल्ग के रूप में देने होंगे वैजुला परिशत सदसे के लिए 2000 नामांकन शुल्ग तै किये गये हैं फिलहाल एमस में OPD सेवा तो चल रही थी लेकिन उसका लाफ एक दिन में केवल 20 लोगों को हिमर रहा था हाला कि COVID-19 को ध्यान में रखते वे एक दिन पहले टेलिफोन से रिजिस्ट्रेशन करना पड़ता था एक दिन में केवल 20 मरीजों का OPD में इलाज होने के कारण मरीजों को काफी ज्यादा परिशानी हो रही थी हाला कि अब COVID-19 के मरीजों की संख्या घटने के बाद अब सामाने OPD की शुरुवात होने जा रही है इतना ही नहीं पुरानी पद्दती से एम्स में इलाज और रेजिस्ट्रेशन करवाने की पहल शुरू होने वाली है जिसके तहर एम्स के चुकत साधिक्ष्रक डॉक्टर सी एम्स सिंग ने बताया है कि 15 फरवरी से एम्स के सभी विभागों की OPD पुरानी पद्दती से संचालित होगी बहार में खूले जाएंगे तीन नए विश्विद्याले बहार में विश्विद्याले में पढ़ाई को 104 रूप से चलाने के लिए जल्द ही तीन नए विश्विद्याले को खोलने पर सोच विचार किया जा रहा है बिहार सरकार राज में सिक्षवा की बहतरी के लिए जलती यह पहल करने जा रही है नए विश्विद्याले खोलने के लिए क्याबिनेट की मंजूरी भी मिल गई है इससे हमारे नौजवानों को अपने पैर पर खड़े होने का अफसर मिलेगा साथ ही वो इन शेत्रों में देश का नाम भी रौशन कर पाएंगे भारतिय नौसेना खेल कोटा ने निकाले रिखती हैं भारतिय नौसेना खेल कोटा ने हाली में डारेक्टर इंट्री पीटे ऑफिसर सीनियर सेकंडरी रिक्रूटमेंट स्सर मैट्रिक भरति को लेकर आवेदन की मांग की है इन पदों के लिए सेक्षन क्योंकिता की बात करें तो अभियतियों के पास दसवी बारभी पास होना आनिवार है इच्छो कोरियोगी मिद्वार अंतिम तारीक साथ मार्च दोहजारी की स्तकाधिकारिक वेब साइट www.joinindiannavy.gov.in पर जाकर आवेदन भड़ सकते है बिहारी पैचान में आज हम बात करेंगे सेच बिहारी की शमशोल हुदा बिहारी एक प्रसिद गीतकार थे उन्होंने हिंदी और उर्दु में रचनाए की है इनका जन्म बिहार के आरा जिले में हुआ था शुरुवात में कॉलकता में रहते वे उन्होंने 1947 में मुंबई का रुक्या था उन्हें बंगला भाशा में भी महारत हासिल थी और इनकी कई रचना हैं हिंदू और उर्दू में भी है आपको बता दे कि सम्शोल होदा बिहारी संगीतकार ओपी नयर तथा गायक रफी एवंगाय का आशा भोसले के साथ इनकी जोड़ी बहुत प्रसिद हुई है सपना चौधरी के गाने पर ठुमके लगाने वारे सिक्षक को खुकिया गया सस्पेंड स्कूल जहां विद्या का मंदर माना जाता है वहीं ऐसे कई सिक्षक का मामला हाली में सामने आ है जो सपना चौधरी के गाने पर स्कूल पर इसर में ठुमका लगाते देखे जा रहे थे हाला कि अब इनके खिलाफ सक्ती दिखाए गई है भारत के प्रथम राश्टुपती और देश्वत्रन डॉक्टर राजेंद्र प्रिसाद की जैनती पर आयो जीते कारिक्रम में छप्रा के राजेंद्र कॉलिज में सपना चौधरी के गाने पर ठुमका लगाने को लेकर राज श्विद्याले प्रसाश्री ने कारवाई और नोटिफिकेशन दोनों जारी कर दिया है दो दिवसी आइजी आइएमस फीजियो कॉन हुआ संपन आइजी आइएमस में फीजियो थेरपी विभागद्वार आयो जित फीजियो कॉन जोसमें देश के विभिन भागों से भौत एक चिकित्सा को ने भाग लिया भाग लेने वालों में मुखेता डॉक्टर राजीवा गरवाल एबं डॉक्टर प्रभात रंजन, M. दिली, डॉक्टर विश्णूम, माहरास्टर दॉक्टर मुकेश भट गुज्राथ, डॉक्टर प्रकाश हैद्राबाद, डॉक्टर उपेंद्र गोस्वामी एबं चिकिसा के महत्व को प्रकाशित किया इस अफसर पनमानीय स्वास्तमंत्री मंगल पान्डे ने देश के अन्यभागों से आए भूतिक चिकिसा को भूतिक चिकिसा शेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए सम्मानेश भीकिया जिसमें प्रमुक्ष डॉक्टर प्रभात र का पहला Automatic Coach Washing Plant बन कर हुआ तयार सफाई या धुलाई के कारण ट्रेंग अक्सर अक्सर लेत हो जाया करती थी लेकिन अब ट्रेंट Mingrail की कारण डोलाई नहींगे। रेलवे की तरब से मिली जानकारी के नसार आटोमाटिक कोच वाशिंग प्लांट की वज़े से अब यात्रियों को बेवज़ा इंतजार करनी की कोई जरूरत नहीं होगी। मिली जानकारी के नसार बिहार के सहर सार शेहर के कोचिंग दीपो के पास समस्तिपूर मंडल का पहला आटोमाटिक वाशिंग प्लांट बन गर तयार हो गया। मिली जानकारी के साथ परियावलन संगरक्षन भी हो सकेगा। मिली जानकारी तक अपने बदले रूट से चलेगी। इसके साथ ही ट्रेन नंबर 02333 पटना के रास्ते हावला से चल कर प्रयागराज रामबाग जाने वाले विभूती एक्स्प्रेस। 20 परवरी तक प्रयागराज रामबाग नहीं जाएगी। वहीं प्रयागराज रामबाग हावला 20 परवरी तक मंडूवा डी से ही पतना हावला के लिए। बोधगया में प्राजीन सरस्वती मंदर की महता जाने के बाद श्रधालू की मरती है भी रंतराश्वे परेटक सल बोधगया के पूरवी छोर पर निरंजन और मुहाने नदी के संगम स्थाली पर जिले का एकलौता मा सरस्वती का मंदर स्थापित है जहां श्रधालू ना इच्छा को पूरी करने के लिए सरस्वती मंदर की भी पहचान है चोक और कुम्रे नुमा मंदर के अंदर मा सरस्वती के लगभग चार फीट उची दुड़नहब काले पत्थर की प्रतिमा स्थापित है मा की प्रतिमा अच्ट भुजी और प्रतिमा के बाय हात में वीना औ दूसरी तरफ राज़द और डामज कंट्रोल बे नजर आ रही है इन सब के बीच कॉंग्रेस पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष मदन मोहन ज्हा ने अपनी प्रतिक्रिया दी है जिसके तहत उन्होंने का है कि तेश प्रताप यादव के बयान को हमने देखा और ये उनकी आप से घर के मामला है घर में सुल्जा लिया जाएगा जगदानन सिंग वरिष नेता है और वो सब संभाल लेंगे हमें सम्मान करना चाहिए कोई भी हो या उसके नेता हो जब तक पार्टी में है तब तक उसका सम्मान करना जरूरी है आपको बता दे कि हाली में पार्टी क दूर्दर्शा के लिए तेश्पृताफ यादव ने जगदानन सिंग को ही जिम्मदार ठहरा है था भारत के टिहास में आज की तारीक कही कार्णों से एहमानी जाती है आज ही के दिन भारत में उनिसो सर्सक में चौथी लोकसभा के लिए चुनाब का आयो जन हुआ था पुलवामा मामले में जान गवाने वाले शहीदों को बीते दिन सेलिब्रिटीज ने याद किया है जिसके तहत अक्षे कुमार से लेकर सिधार्थ मलोत्रा समेत कई कलाकारों ने शहीदों को नमन करते वे अपना ट्वीट जारी किया है जिसके तहत अक्षे कुमार ने कहा है कि देश आपका हमेशा अधनी रहेगा और वहीं अनिस सितारों ने शहीदों की तस्वीर शेर करते वे उन्हें याद किया है वहीं दूसरी तरफ सिधार्त मलोत्रा ने भी 14 फरवरी को जानगवाने वाले शहीदों को याद करते वे नमन किया है आपको बताते ही जैशिप महबन ने 14 फरवरी 2019 को पलवामा में सैनिकों से भरी बस पर निशाना साधा था जिसकी बाद CRPF के 40 जवान शहीद हो गये थे पूरी दुनिया ने इस घटना की कड़िया लोचना की थी किसान मजदूर बेरोजगार यात्रा में शामिल हुए पपू यादव जनिदिकार पाटी के धेक्ष पपू यादव बीते दिन किसान मजदूर बेरोजगार यात्रा में शामिल हुए थे जोरान उन्होंने सरकार पर निशाना भी साधा पपू यादव ने जोरान लखी सराय को दशा में किसान अंदोलन का श्री गनेश किया गया है आज ये देश का किसान सरक पर खड़ा है लेकिन केदर सरकार उनकी आवाज अंसुनी कर रही है बिहार सरकार भी किसानों के साथ सौते लावे अभार कर रही है तेशस्वी आदव ने निदीश सरकार मंत्री मंदल को ले कर दिया बयान विहार में खरमाज के बाद सही मंत्री मंदल विस्तार को ले कर हर दिन खबरे सामने आती रहती है अला कि को जोनों पहले ही आखिरकार मंत्री मंदल पर लगा ग्रहन हटाए गया और मंत्री मंदल का विस्तार किया गया लेकिन मंत्री मंदल के विस्तार के साथ ही बिहार की राजनीती भी गर्मा गई जिसके तहत नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी आदव ने एक बार फिर से मं अंज़वारी किया है जिसके तहत उनों ने ट्वीट कर आरोप लगाया है कि बिहार का दुरभाग्य है कि सरकार चलाने वालों को पता ही नहीं है कि उनके मंत्री बंदर में श्रामिल 30 में से 17 मंत्रों के खिलाफ आप राधिक मामले दर्चे नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी आदव इतने पर ही नहीं रुके उन्हों ने पूछा कि क्या भले ऐसे भौले भाले अनभिग्य लोगों को कुर्सी पर बने रहने कान नैतिक अधिकार है जीतन नाम मांझी ने तेजस्वी आदव से पुछे सवाल पुर्व मुख्य मंत्री जीतन नाम मांझी ने राज़त नेताओं पर पलटवार किया है जिस पर खुद कई तरह के मामले चल रहे है क्या राज़त निताओं के लिए दाग अच्छे है वाइस मामले को लेकर प्रदेश जद्यू प्रवक्ता अरविंद निश्राद ने भी हाली में अपना बयान जारी किया है कि बिहार समय देश भर की जनता लालू यादव के गोटाले बाज राजरहतिक परिवार के रूप में उन्हें अच्छे से जानती है IRCTC ने जारी किया नया पेमेंट गेटवे इंडियन वेल्वे टूरिजम और केटरिंग कॉर्परेशन ने अपनी वेबसाइट पर रेल कनेक्ट आप में कई बड़े बदलाव किये है इसके साथ ही नई पेमेंट गेटवे IRCTC आईपे की लांचिंग भी कर दी है इसके ज़रीए यातरी पेमेंट कर सकेंगे जूस से बुक किन्ग आसान हो जाएगी साती रीफ़ेड मिलने में भी कम सार्में लगेगा यह railway का खुद का payment gateway है जो से third party के payment gateway से निर्भरता खत्म हो जाएगी आपको बता दे यात्रियों के लिए इसे live कर दिया गया है जिसके परणाम सरूप अगर यात्री कोई फिर ticket cancel करता है तो उसका refund उसे तुरंत मल जाएगा इतना ही नहीं यात्रियों के समय की भी बचत होगी दूसरे test match के pitch को लेकर आपस में भीडे Michael Worn और Shane Worn भारत और England के भीच खेली जा रही चार टेस्ट माच की सीरीज का दूसरा मैच नहीं के M.C. दमरं स्टेडियम में खेला जा रहा है टेस्ट का दूसरा दिन भाती गेंद बाजो के नाम राहरावी चंदरन अश्विन की अ भी देखा गया है जिसके चलते बलेबास के लिए रन बनाना बहुत मुश्किल रहा इसे बीच पिच को लेकर इंगलान के पुर्व कप्तान Michael Worn और Shane Worn ट्विटर पर आपस में भीड़ गए हैं जिसके तैस Michael Worn ने ट्वीट करते में लिखा है कि यह रोमान चो क्रिकेट है और यहां पर हड समय कुछ न कुछ होता रहता है लेकिन अगर इमानदारी से को हो तो यहां पिच से काफी चौकाने वाली है मैं किसी भी तरह का कोई बहाना नहीं बना रहा हूँ जिस पर Shane Worn ने लिखा है कि इस मैच के मुकाबले पहले टेस्ट में टॉस जीतना काफी महत पूंट था अब चलिए जानते हैं सराफव बजार और पिट्रोल डीजल के क्या थे वाव अगर हम सराफव बजार की बात करें तो सोने का भाव 14 फरवरी को 22 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम 46,340 रुपय था वहीं 24 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम 47,370 रुपय था इसके स उसके लिए आपका बहुत बहुत है निवाद आप मेसेजिन यूजर का कॉमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है विने राजा जगलाल कुमार दीपक शिवास्तव राहुल मंडल लंदनी कुमारी सूप्रिया रोशन गौरी शंकर शर्मा उतम शर्मा मिस्टर अमरजी करेंगे तो चले बढ़ते आज के सवाल की और आज का सवाल को चिस प्रकार है आपके रिसार बिहार की सबसे बड़ी खासियत क्या है अपने जवाब हमें कॉमेंट करके जरूर बताए इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही अगर आपे वीडियो हमारा यूट्यूब पर देख रहें तो हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबार ना भूले धन्यवाद